Hello friends and welcome to the Exams Made Simple. We are back again with the Hindu analysis for 28th of January 2024. आपका सवाल कि 27 का कहाँ है? 27 को The Hindu नहीं आया था, कल आप देख सकते हैं वेबसाइट पे। और 26 को चूँकि परेड थी तो I was busy in the parade work, so I was not able to make the video. I am very sorry for that, but आज से हम Analysis शुरू करते हैं और सारी कुछ न्यूज़ आइटम आपके कवर रहेंगे। आपको कुछ भी और देखने की ज़रूरत नहीं है, लाइक बस कर देना दोस्तों। आप थोड़ा सा भी लाइक करते हैं तो हमारी पूरी मेहनत साकारता हो जाती है ना, तो आप लोग अगर थोड़ा सा लाइक करते हैं तो it gives us a lot of boost. तो I hope you will do that from your end. Start करते हैं आज के Analysis को from the front front page. पहली जो फ्रंट पेज की खबर है वो है इंडिया और फ्रांस ने एग्री किया है कि वो जॉइंट सर्वेलेंस मिशंस बनाएँगे फॉर द इंडियन ओशियन। आप सबको पता है कि फ्रांस के जो प्रेसिडेंट हैं इमैनुअल मैक्रॉन, वो आए थे इस बार 26 जनवरी को एज द चीफ गेस्ट, और इसके कारण उनका जो आ, मतलब नई नई डील्स के बारे में उनके और इंडिया के हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी जी, उनके साथ काफ़ी डिस्कशन हुआ और उन्होंने कहा कि now they will build upon the work they have been carrying out. आप सबको पता है कि इंडिया और फ्रांस जो है वो ला रियूनियन, जो फ्रांस का एक आइलैंड है बहुत फेमस ला रियूनियन, वहाँ पे जॉइंट सर्वेलेंस मिशन ऑलरेडी उन्होंने 2020 से 2022 में किए थे। उसी को और बिल्डअप करते हुए पूरे के पूरे जो आपका साउथ वेस्ट इंडियन ओशियन है, साउथ वेस्ट इंडियन ओशियन, वहाँ पर जॉइंट सर्वेलेंस और ये सारे मिशन जो है करने के लिए इंडिया और फ्रांस जो है वो तैयार हो गए हैं। ठीक है, that is the thing which which is important. इसके अलावा फ्रांस को भी ये लग रहा है कि India can be made as a base for manufacturing and export of defence equipment. तो फ्रांस भी इंडिया को एक base for the manufacturing and export of defence equipments बनाना चाहता है। That is another thing which is there. I hope you will remember that, है ना। ये भी हमारे प्राइम मिनिस्टर चाहते हैं और प्रेसिडेंट भी चाहते हैं वहाँ के। एंड फ्रांस हमारा बहुत इंपॉर्टेंट एक एलाय है, क्योंकि फ्रांस ने लगभग मुझे लगता है सारी चीज़ों में सपोर्ट किया है इंडिया को आज तक, है ना, चाहे वो यूएनएससी की मेंबरशिप हो चाहे कोई भी चीज़ हो, तो France has been supporting India in that, है ना। और फ्रांस से हमने बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं। हमारे relations already from the time of Tipu Sultan and Hyder Ali के, वहाँ से आप टाइम देखें तो टीपू सुल्तान के टाइम पे जो पूरा जैकोबिन्स क्लब का मेंबरशिप लिया था उसने, और फ्रांस के लिबर्टी इक्वलिटी फ्रेटर्निटी से काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर्ड भी था उनका जो आइडिया था। प्लस जो जो वेन वेपन की कंपनी, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी बनाई थी टीपू सुल्तान ने, वो भी फ्रांस की मदद से ही बनाई थी। हाँ, याद रखिएगा। I hope you got clarity which there, है ना। France is the first major Western military power with which with which India has conducted joint patrols with India's Navy's P eight I maritime patrol aircraft, है ना। तो याद रखिएगा कि फ्रांस पहली एक मेजर वेस्टर्न मिलिट्री पावर है जिसके साथ इंडिया ने जॉइंट पेट्रोलिंग या जॉइंट सर्वेलेंस ऑपरेशन इस तरीके से किसी फॉरेन टेरिटरी, जैसे कि यहाँ पे फ्रांस की ला रियूनियन की बात चल रही है, वहाँ पे जा कर के किए हैं। इसके अलावा मैं आपको इंडिया और फ्रांस की कुछ डिफेंस जो एक्सरसाइजेज हैं उनके नाम बता देता हूँ, आप लोग को पूछ सकता है। एक है वरुण। अगर आपसे कोई पूछता है वरुण क्या है, तो वरुण एक इंडिया की और फ्रांस की नेवल एक्सरसाइज है। वरुण नेवल एक्सरसाइज है। एन आ रहा है ना वरुण में, तो नेवल एक्सरसाइज है, ठीक है ना। एन से नेवल, एन से वरुण, केवल एक ही, ठीक है ना, वरुण नेवल एक्सरसाइज है, ठीक है। देन आपका गरुड़, गरुड़ जो है बेसिकली वो एयर एक्सरसाइज है, ठीक है। गरुड़ क्या है?
Garuda, Garuda is air exercise. तो वरुण में ना एन आ रहा था तो नेवल थी, यहाँ अर एयर ही बन रहा है पूरा। गरुड़, गरुड़ में देखो एयर ही लिखा हुआ है ना एक तरीके से, तो ये एयर एक्सरसाइज है। Then last है शक्ति, शक्ति is basically army, है ना। तो बच्ची कौन सी है? शक्ति, शक्ति is army, ठीक है। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि वरुण गरुड़ ये शक्ति कहाँ पे है, किसके साथ होता है, तो ये इनमें क्या कॉमन है, तो ये फ्रेंच के साथ की जाने वाली हमारी एक्सरसाइज है। ऐसे क्वेश्चन भी बन सकते हैं। I hope you got clarity regarding that as well. एक काम करते हैं, फ्रांस का मैप दिखा दूं क्या? फ्रांस का मैप देख लेते हैं, चलो। तो अब हम यहाँ पे आते हैं फ्रांस के मैप में। तो फ्रांस का मैप अगर आप देखें, सबसे पहले तो ऊपर आपको दिख रहा होगा यूके वाला पोर्शन, you ऊपर जो है ना ये इंग्लिश चैनल दिख रहा है, इंग्लिश चैनल के ऊपर वहाँ पे यूके है। तो एक तो याद रखना कि फ्रांस और यूके के बीच में जो वाटर बॉडी है उसको हम इंग्लिश चैनल बोलते हैं, ठीक है ना, एक याद रखेगा। Then bordering countries में यहाँ बेल्जियम आपको ऊपर दिख रहा है, लग्जमबर्ग दिख रहा है, जर्मनी दिख रहा होगा यहाँ पे, स्विट्जरलैंड दिख रहा है, इटली दिख रहा है। All these are the bordering countries. इसके अलावा नीचे आपको स्पेन दिख रहा होगा, एंडोरा पार्ट दिख रहा होगा, ठीक है ना। और यहाँ पे इटली के बाद नीचे यहाँ पे मोनाको भी दिख रहा होगा। तो ऑल these are parts जो कि टच करते हैं फ्रांस को। आ, कुछ यहाँ के फिजिकल फीचर्स की बात करें तो याद रखिएगा फ्रांस और स्पेन वाले पार्ट के बीच में जो माउंटेन रेंजेस हैं उनको पिरिनीज़ बोलते हैं। तो as you can see this is the Pyrenees वाला पोर्शन। और जो प्राइम मेरिडियन है वो भी फ्रांस से होके गुजरता है, प्राइम मेरिडियन भी फ्रांस से होके गुजरता है। अगर आपसे कोई पूछे ग्रीनविच मीन टाइम या फिर प्राइम मेरिडियन की बात की जाए तो yes it passes through France, that is a thing which is there. इसके अलावा पिरिनीज मैंने आपको बता ही दिया है। Then आपको मैसिव सेंट्रल एक दिख रहा होगा, the, the, the पठार वाला पार्ट है Massif Central, that is again there, जो कि फ्रांस में लाई करता है। इसके अलावा एल्प्स का पार्ट है, जूरा माउंटेन्स, जूरा माउंटेन्स स्विट्जरलैंड और फ्रांस के बीच में आता है, है ना। जूरा माउंटेन्स कहाँ पे? स्विट्जरलैंड और फ्रांस के बीच में आता है। Then वोसजीज, यहाँ पे वोसजीज भी दिख रहा है ना, वोसजीज माउंटेन्स भी हैं एंड ये भी एक तरीके के इंपॉर्टेंट ब्लॉक माउंटेन्स हैं। Then इसके अलावा सीन रिवर आपको बीच में दिख रही होगी, Seine river is very important, जहाँ पे पेरिस लाई करता है, सीन रिवर पे ही पेरिस लाई करता है। यहाँ पे लेमांस दिख रहा है, this is लेमांस दिख रहा है, ये लेमांस, लेमांस नाम की एक बहुत फेमस रेस होती है, अगर आप लोग को नहीं पता तो आप लोग जान लीजिएगा। लेमांस नाम की एक बहुत फेमस रेस होती है, I think twenty four hours वो रेस है, चौबीस घंटे उसमें लगातार गाड़ी चलती रहती है ना, and twenty four hours race कहलाती है लेमांस। और ये एक मूवी थी फोर्ड वर्सेस फरारी करके, अगर आपको नहीं पता तो Ford versus Ferrari is a very very beautiful movie, it's based upon real life also, Ford versus Ferrari. तो लेमांस की आप वो मूवी देख सकते हैं, that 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 can you that you can see, है ना। आगे मूव करते हैं, मैप वाला पार्ट हो गया है तो हम मूव करते हैं अगले न्यूज़ एनालिसिस पे। Women welcome women guests in Kerala's spice groups. अब ये जो है यहाँ पे एक्चुअली यूनेस्को की मदद से, I think UNESCO नहीं, सॉरी, यूएन विमेन की मदद से, याद रखिएगा इसको, यूएन विमेन की मदद से केरला में कुछ इनिशिएटिव्स हैं जिसमें जो स्पाइसेस ग्रो करने वाली वुमेन हैं उनको हेल्प किया जा रहा है कि एक तरीके से उनके एक तरीके से कहना चाहिए एंटरप्रेन्योरशिप या उनके अंदर टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए बेसिकली ये सारी चीज़ें टैप की जा रही हैं ना। एंड इसमें वुमेन के साथ क्वायर मेकिंग या टॉडी टैपिंग हो गई है ना, एक्सपेरिमेंटल टूरिज्म, ये की हाईलाइट्स है जिसमें यूएन विमेन जो है आइडेंटिफाई कर रहा है स्टेट में कुछ ऐसे वेंचर्स जहाँ पे जो वुमेन फ्रेंडली हो और जहाँ पे उनको इंक्लूड किया जा सके, ठीक है ना। इसके अलावा वो वुमेन सेंट्रिक एक ऐप भी डेवलप कर रहे हैं ताकि उनके द्वारा किए गए कामों को फेमिलराइज किया जा सके और वुमेन जो ब्लॉगर्स हैं, वीलॉगर्स हैं, उन सबको भी आगे बढ़ाया जा रहा है। तो all this things will be giving lot of employment to the women. हाँ, बात कर लेते हैं यूएन विमेन की थोड़ा। तो यूएन विमेन एक याद रखेगा, United Nations entity for gender equality and empowerment of women he UN women कहलाती है। It is United Nations entity for gender equality and empowerment of women. And एक यूनाइटेड नेशंस की एंटिटी है जिसका काम है जेंडर इक्वालिटी को प्रमोट करना, एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन को प्रमोट करना, ठीक है ना। वुमेन राइट्स को एडवोकेट करता है, बहुत सारे इश्यूज जो हैं वायलेंस अगेंस्ट वुमेन है या इन सब चीज़ों एल जी बी टी कम्युनिटी जो है उनके अगेंस्ट उनको भी ये यूएन विमेन देखता है, ठीक है। I hope you got clarity. इसके अलग अलग नाम है, ओनू फेमिस या ओनू मुजेरिस। तो अगर आपसे कभी ओनू फेमिस या ओनू मुजेरिस बोलते तो याद रखिएगा कौन सी आ, संस्था के बारे में बात चल रही है। इसका फॉर्मेशन हुआ था 2010 में, 2 जुलाई 2010 को, और एक यूएन एंटिटी के रूप में आप इसको याद कर सकते हैं। आगे देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल है, तो यहाँ पे आप पढ़िए। यहाँ पे आएंगे Gyanvapi case which has raised challenge to Places of Worship Act 1991। तो क्यों प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट इतना ज़्यादा न्यूज़ में आता है? प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 में लाया गया था, उसमें बहुत सारे सेक्शंस हैं जिसमें सेक्शन 3 स्पेशली अगर आप बात करें तो सेक्शन 3 जो है वो कहता है कि आप किसी भी प्लेस ऑफ वर्शिप का, आ, देखो लिखा है, the section 3 of the act bars the conversion in full और part of a place of worship of any religious denomination into a place of worship of a different religious denomination. मतलब कि एक प्लेस ऑफ वर्शिप अगर है किसी एक रिलीजियस रिलीजियस डिनोमिनेशन का, तो उसको दूसरे प्लेस ऑफ वर्शिप में नहीं कन्वर्ट किया जा सकता। और ये स्टेटस कौन सी कट ऑफ डेट को देखा जाता है? ये स्टेटस देखा जाता है कट ऑफ डेट 15 अगस्त 1947 के हिसाब से, ठीक है ना। लेकिन सेक्शन 5 अगर आप इस एक्ट का पढ़ेंगे तो कहता है it it shall not apply to Ram Janmabhoomi Babri Masjid case, ठीक है। तो उसके ऊपर ये लागू नहीं हो रहा था 1990, उसमें अलग से एक्सेप्शन डाला था। अब लेकिन इसके अलावा तो कोई और एक्सेप्शन नहीं था। अब इशू आ गया ज्ञानवापी मॉस्क का, जहाँ पे रिक्वेस्ट की गई कि ज्ञानवापी मॉस्क का भी एएसआई द्वारा इंस्पेक्शन किया जाए, वहाँ पे भी शिवलिंग था, ये सारी चीज़ें। अब यहाँ पर कोर्ट ने भी मना नहीं किया, कोर्ट ने भी कहा ठीक है एएसआई के द्वारा टीम गठित कर दी। अब एएसआई के द्वारा टीम गठित किया जाना या एएसआई को ये बोलना कि आप जाके चेक करो, ये अपने आप में as per the author, author के अकॉर्डिंग ये है कि ये वायलेशन है ऑफ द 1991 एक्ट। ऑथर ने यहाँ पे हालाँकि कहा है कि यहाँ पे जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने जो कहा था, जो राम जन्मभूमि केस था, उसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट एक चीज़ कही गई थी कि that 1991 act was an affirmation of the solemn duty of the state to preserve the equality of all faiths, ठीक है ना। तो 1991 का जो एक्ट है वो एक तरीके से एफर्मेशन है of the duty of the state to preserve the equality of all faiths and the act was a manifestation of an essential constitutional value, है ना। जब देखते हैं उस कॉन्स्टिट्यूशन वैल्यू को क्या किया जाता है, या कोई और सा कैवियट या कोर्ट भी कई नई कैवियट्स निकाल सकते हैं, तो let's see what happens. Indian Navy aids British oil tanker struck by Houthis. तो यहाँ पे एक ब्रिटिश ऑयल टैंकर था M V Marlin Luanda and it was hit by anti ship ballistic missile जो कि लॉन्च की थी ईरानियन बैक्ड हाउथी मिलिटेंट्स ने। तो हाउथी मिलिटेंट्स जो कि ईरानियन बैक्ड हैं, उन्होंने गल्फ ऑफ एडन वाले रीजन में, आपको मुझे एक क्वेश्चन का छोटा सा आंसर बताना है कि गल्फ ऑफ एडन कौन सी दो वाटर बॉडीज़ को के बीच में आता है, ठीक है ना, कौन सी दो वाटर बॉडीज़ के बीच में गल्फ ऑफ एडन आता है। तो ये सिंपल क्वेश्चन है, आप आंसर कर सकते हैं, ठीक है। एंड यहाँ पे दो नाम है, देखो यहाँ पे लिखा है लैकोनियन गल्फ जो कि ग्रीस में है, और वहाँ से सिंगापुर जाना था इनको इस एम वी मार्लिन लुआंडा को। तो लैकोनियन गल्फ, अगर आपसे कोई भी ये यूपीएससी पूछ लेता है कि लैकोनियन गल्फ कहाँ पर है, तो लैकोनियन गल्फ आप याद रखिएगा, it is in, it is in Greece, ठीक है। I hope you got clarity regarding that as well. आगे मूव करते हैं। As tourist get dhoti at Hampi temple, officials deny existence of a dress code. अब यहाँ पे विरूपाक्ष टेम्पल याद रखिएगा हम्पी में है, एंड ये कर्नाटका में आता है ये पूरा पार्ट, विरूपाक्ष टेम्पल और हम्पी ये सारी चीज़ें। And UNESCO world heritage site है हम्पी, एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। और यहाँ पे पांचे दिए गए हैं, पांचे ने धोती होती है जो कि जो विजिटर्स आ रहे थे, अगर वो शॉर्ट ड्रेस में थे या मिनी स्कर्ट इन सब में थे तो उनको दिया जा रहा था पांचे। तो काफ़ी लोगों ने सवाल किया तो उन्होंने कहा कि कोई ड्रेस कोड नहीं, बट ये भगवान का घर है तो ये जो चीज़ शोभा नहीं देती वो नहीं देती। अब मतलब हर जगह का अलग एक तरीके से होता है कि किस तरीके से आप जाएंगे ना। अब आपके ऑफिस की मीटिंग है तो आप वहाँ पे बनियान और कुछ और पहन के तो नहीं पहुँच जाएंगे, है ना। तो वहाँ का आप अलग तरीके से जाते हैं जब आपके जॉब की बात रहती है तो, या आपको कहीं बाहर घूमने जाना होता है तो आप बहुत सज संवर के जाते हैं ना। वैसे ही मंदिर जाते समय भी आपको एक पर्टिकुलर तरीके के अटायर में जाना चाहिए। This is what has been said by the temple authorities. We are not enforcing a dress code, क्योंकि ड्रेस कोड होता तो सब सेम पहन रहे होते है ना, but it is not a dress code, it is rather मतलब एक डिसेंट कोड कह सकते हो आप, you are in a decency code.
I hope you got clarity regarding that. थोड़ा सा हम्पी के बारे में आपको बता दूं, इंटरनल इन्फॉर्मेशन भी दे दूं आपको। तो हम्पी की अगर बात करें तो अभी जी ट्वेंटी की मीटिंग हुई थी शेरपास की, वो भी हम्पी में हुई थी। ट्रेडिशनली इसको पंपका क्षेत्र कहा जाता है ऑफ किष्किंधा। याद रखिएगा हम्पी रीजन को ही पंपका क्षेत्र ऑफ किष्किंधा कहा जाता है। हम्पी जो है वो सेंट्रल कर्नाटका में है, on the banks of Tungabhadra river. कौन सी नदी पड़ती है यहाँ पे? तुंगभद्रा रिवर पड़ती है। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। Renowned for its historical and archaeological significance as it was once the capital of Vijayanagar Empire, one of the greatest Hindu empire जो था वो यहाँ पे लाई करता था। रिवर तुंगभद्रा जो है वो फ्लो करती है हम्पी से। आर्किटेक्चर की बात करें तो बहुत सारे टेम्पल्स हैं, पैलेसेस हैं, मार्केट प्लेसेस भी हैं यहाँ पे। और विरूपाक्ष टेम्पल जो विट्ठल टेम्पल है, lotus Mahal temple, queen's bath, elephant stables, ये सारे यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। तो विरूपाक्ष टेम्पल की हम बात कर रहे थे ऊपर यहाँ पे, ठीक है ना। विट्ठल टेम्पल कॉम्प्लेक्स भी यहाँ पे, जो कि यहाँ पे I think Dravidian style में बना है, तो ये भी आप याद रख सकते हैं। एंड यहाँ किंग देवराय टू ने बनवाया था, किंग देवराय टू ने विट्ठल टेम्पल बनवाया था, किंग देवराय टू ने बनवाया था। एंड कृष्ण देवराय ने बहुत सारे काम यहाँ पे करवाए थे। That is the thing which is there. And ये जो श्री विजय विट्ठल टेम्पल है वो डेडिकेटेड है लॉर्ड विट्ठल को, who is an incarnation of Lord Vishnu, ठीक है ना। द्रविडियन स्टाइल ज़्यादातर आर्किटेक्चर की आपको यहाँ देखने को मिलेगी, है ना। एक और चीज़ आपको पता है, करंट अफेयर्स की सीरीज़ हमने स्टार्ट की है, तो आप लोग उसको अभी भी ज्वाइन कर सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ क्या क्या कंटेंट अभी डला है। जब आप वेबसाइट पर जाएंगे तो इस तरीके से टेम्स I S dot com में आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे ये देखो मेन्यू में करंट अफेयर्स रिवीजन सीरीज़ है, हालांकि मैंने लॉगिन नहीं किया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं डेमो लेक्चर्स भी हैं और इकॉनमी का लेक्चर भी डाला हुआ है। देखो इकोनॉमी के और इंटरनेशनल रिलेशन के दो लेक्चर डल चुके हैं अभी, कल भी मैंने डाला था इंटरनेशनल रिलेशन का लेक्चर। तो आप देख सकते हैं all these are being uploaded. बहुत जल्दी कंटेंट सारा कुछ आपको पड़ जाएगा। इकोनॉमिक सर्वे भी आने वाला है, वो भी मैं आप अलग से डालूंगा। यहाँ से आप पीडीएफ सीधे डाउनलोड कर सकते हैं। देखो इस तरीके से पीडीएफ भी आ जाएगी। This is the PDF जो हमने कल डिस्कस किया है पूरा। तो I hope आपको अच्छा लगेगा। आप प्लीज़ ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन कमेंट में लिंक है वहाँ से। आगे बढ़ते हैं एनालिसिस में इसी के साथ और देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल हैं। यहाँ पर आती है next put on back burner again as NMC seeks comments from stakeholders, यानी कि नेशनल मेडिकल कमीशन जो है उसने कमेंट्स मांगे हैं रिगार्डिंग नेक्स्ट एग्जामिनेशन, ठीक है। अब नेक्स्ट के लिए क्यों मांगे, क्योंकि जब नेक्स्ट एनएमसी एक्ट आया था तो 2019 में लाया गया था, जिसने कि नेक्स्ट एग्जाम बोला कि भैया मेडिकल स्टूडेंट जो पास आउट होंगे अपने 4-5 साल के बाद उनको नेक्स्ट एग्जाम देना पड़ेगा, ठीक है ना। नेक्स्ट में आपका नेक्स्ट वन और नेक्स्ट टू करके दो होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट जो है वो क्या रिप्लेस करेगा, फाइनल एमबीबीएस एग्जाम्स को रिप्लेस करेगा। जो फाइनल एमबीबीएस एग्जाम्स होते हैं उनको नेक्स्ट रिप्लेस करेगा।
National eligibility cum entrance test जो है फॉर पीजी, यानी कि NEET PG and foreign medical graduate examination जो एफएमजीई होता है, ठीक है, आ, ये जो फॉरेन से आते थे उनके लिए, तो इन सबको रिप्लेस कर देगा। नेक्स्ट क्या रिप्लेस करेगा? फाइनल एमबीबीएस एग्जाम्स को, national eligibility cum entrance test for PG यानी कि नीट पीजी को, और फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट एग्जामिनेशन यानी जो फॉरेन रशिया वशिया के डॉक्टर आते हैं रशिया से बन के, उनको मतलब टेस्ट करने के लिए होता है, ठीक है, तो सबको रिप्लेस कर, करेगा नेक्स्ट, ठीक है। अब बात ये चल रही कि क्या जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो तैयार हैं, क्योंकि ये पहला बार रहेगा जब ये नेक्स्ट के थ्रू होगा एग्जाम, क्योंकि 2019 में तो एक्ट ही आया, पाँच साल की डिग्री हुई तो उन्नीस चार चौबीस हो गया। Now is are they ready for conducting this examination? तो that is a big question जो कि यहाँ पे पूछा जा रहा है। And let's see what happens. यहाँ पे आपको बता दूं कि uh, बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं जो मेडिकल कॉलेजेस में है, जैसे कि घोस्ट फैकल्टी प्रॉब्लम है, लो अटेंडेंस है मेडिकल प्राइवेट कॉलेजेस में एग्जैक्टली, तो वहाँ पे अलग अलग स्टैंडर्ड्स हैं। तो कई लोगों का जो क्रिटिक्स है उनका ये कहना है कि जब तक सारे इंस्टीट्यूशंस का स्टैंडर्ड एक नहीं हो जाता आप कैसे नेक्स्ट कंडक्ट करा सकते हो, मतलब कि इसको इसका फ़ायदा किसको होगा कि जो जहाँ पे पढ़ाई अच्छी होती है वहाँ पे फ़ायदा होगा, जहाँ पे नहीं हो पा रही है या किसी की प्रॉब्लम से तो वो तो पीछे होते जाएंगे और उनको कोई बेनिफिट भी नहीं मिलेगा, है ना। That is the thing. NMC ने यह भी कहा है कि एग्जाम जो होगा वो दो फेजेस में होगा, नेक्स्ट वन और नेक्स्ट स्टेप टू ये जो होगा ये they will be held twice a year, and याद रखेगा this is the thing which is there, है ना। नेक्स्ट स्टेप वन जो है ये थ्योरी एग्जामिनेशन रहेगा, नेक्स्ट स्टेप टू जो रहेगा इसके रिजल्ट्स जो प्रिपेयर होंगे वो पास या फेल के बेसिस पे होंगे। एंड इसमें बेसिकली नेक्स्ट स्टेप टू जो रहेगा it will be considered to prepare a merit list for admission into broad speciality PG seats. तो जो पीजी की सीट्स हैं उनके लिए एडमिशन के लिए नेक्स्ट स्टेप टू रहेगा। I hope you got clarity regarding that. आगे मूव करते हैं, Uh, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आर्टिकल है। The legends who revolutionise the leadership and work culture in ISRO. यहाँ पे जो लेजेंड्स के नाम हैं वहाँ मैं आपको बता दूं, यहाँ एस सोमनाथ जी ने यहाँ पे लेजेंड्स के नाम बताए जो करंट चेयर हैं इसरो के। उन्होंने Vikram Sarabhai, Satish Dhawan, A P J Abdul Kalam and G Madhavan Nair का नाम लिया है। तो अगर आपसे कोई पूछा पूछे कभी कि A P J Abdul Kalam, Satish Dhawan, G Madhavan Nair ये सब कौन थे, जी माधवन नायर का नाम याद रखना, ये इसरो के चेयरमैन थे और एडूसैट, राईसैट, ओशन सैट इन सब जो मिशन थे ना उनके लीड भी थे। पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया है जी माधवन नायर को। तो ये कुछ चीज़ें आप याद रख सकते हैं। I hope you will remember all these facts regarding that. आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आर्टिकल है जिनके बारे में हमको डिस्कस करना है। Can move ahead with me. Can malaria vaccine roll out be scaled up? यहाँ बात चल रही है मलेरिया वैक्सीन की। कैमरून जो है अफ्रीका में, it became the first country in the world to launch R T S S malaria vaccine for children. याद रखिएगा कैमरून अफ्रीका में फर्स्ट कंट्री बनी है वर्ल्ड की जिसने लॉन्च की है R T S S which is a malaria vaccine for children. And ये ऑब्वियस सी बात है, काफ़ी ज़्यादा मलेरिया का जो बर्डन है वो अफ्रीका में आता है। एंड डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग जो रूल आउट है, रोल आउट है, it follows malaria vaccine pilot programs in Ghana, Kenya, Malawi. In countries में भी पायलट प्रोग्राम चल रहे हैं for malaria, regarding malaria and all. And this is the thing which is important. I hope you got clarity. जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो मलेरिया का बर्डन है बहुत ज़्यादा वो अफ्रीका से बर्डन आता है, लेकिन इंडिया भी इसमें पीछे नहीं है, ठीक है ना। इन्फेक्टेड फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो के बाइट से ये होता है, लाइफ थ्रेटनिंग भी हो सकता है ये, पैरासाइट्स के द्वारा ये ट्रांसमिट होता है, वेक्टर इसमें फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो होता है। It is preventable and curable disease, याद रखिएगा प्रिवेंटेबल एंड क्यूरेबल है। वर्ल्ड मलेरिया रिपोर्ट जो है डब्ल्यू एच ओ निकालता है, world malaria report W H O निकालता है, उसके according Africa bears the highest malaria burden, accounting for 94% of the cases, ठीक है ना। And India in 2022 accounted for staggering 66% of malaria cases in South East Asian region. South East Asia में हमारा इंडिया और इंडोनेशिया दो कंट्रीज फेमस है फॉर मलेरिया बर्डन, है ना। साउथ ईस्ट एशिया में दो कंट्री फेमस है, इंडिया और इंडोनेशिया, ठीक है। और यहाँ पे हम रिडक्शन करना चाहते हैं तो हमको बहुत सारी स्ट्रेटजीज हैं, जैसे पानी है, इन सब चीज़ों का जमना, ये सब बहुत सारे वेस्ट मैनेजमेंट, हाइजीन कंडीशंस, ये इंप्रूव करना पड़ेगा। इसके अलावा एक और चीज़ आपको बता दूं कि जो वैक्सीन है आर टी एस एस, वो प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम, ये भी एक तरीके का प्रोटोजोआ है प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम, उसके अगेंस्ट भी ये प्रोटेक्शन देता है। It is one of the most deadly malaria parasite globally, ठीक है। चैलेंजेस की बात करें तो ऑब्वियसली बात है क्लाइमेट चेंज सबसे बड़ा चैलेंज है, जिस कारण से जो मॉस्किटोज है तो उनमें इवोल्यूशन आने लगा है। दूसरा जो मॉस्किटोज हैं वो और ज़्यादा ग्रो करते हैं जब टेम्परेचर इंक्रीज होता है, तो that can be one of the major challenges which are there. I hope you got clarity regarding that. आगे मूव करते हैं साइंस पेज पे, carbon emissions from oil sands underestimated. अब देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताऊंगा ऑयल सैंड्स के बारे में। ऑयल सैंड्स का तो actually loosely loose sand type का एक मतलब एरिया होता है जहाँ पे ऑयल ट्रैप्स बन जाते हैं, ठीक है ना, ऑयल ट्रैप्स बन जाते हैं। अब मैं आपको एक मैप दिखाता हूँ, let me show you a map. अब आपको ये मैप दिख रहा होगा, ये आपका जो ये कनाडा वाला पोर्शन है वो है, ठीक है, कनाडा का पोर्शन है। और कनाडा में आपको यहाँ पे जो येलो वाला पार्ट दिख रहा है ना, अथाबास्का ऑयल सैंड्स, देखो दिख रहा है, अथाबास्का ऑयल सैंड्स दिख रहा है। Then cold lake oil sands दिख रहा है, ऊपर आपको पीस रिवर ऑयल सैंड्स दिख रहा है। तो ये ऑयल सैंड्स के एरियाज हैं specially in the Canada region, बहुत फेमस पार्ट है ये, ठीक है। एक आपको clear water river provincial park दिख रहा होगा, then Meadow Lake provincial park दिख रहा होगा यहाँ से, और cold lake oil sand, Athabasca oil sand, Athabasca सबसे बड़े हैं, पीस रिवर ऑयल सैंड भी दिख रहा होगा, अल्बर्टा, एडमोंटन, रेड डियर, सास्केचेवन, ये देखो सास्काचेवन वाला जो रीजन है वो भी यहाँ पर है आपका, लाई करता है कनाडा में, है ना। और लेक अथाबास्का भी आपको दिख रहा होगा ऊपर। तो all these are very important portions oil sands के, और ये रीजन्स आपको मैंने दिखा दिए कनाडा के मैप में। अब यहाँ पे आप नाम पढ़ना देखना, यहाँ पे देखो लिखा है, देखो यहाँ पे नाम किसका लिखा है, Athabasca oil sands in Canada, ये यहीं के एमिशन को स्टडी किया है। पहले काफ़ी अंडरस्टिमेट किया गया था कि ऑयल सैंड से कितना एमिशन होता है, लेकिन अभी एयर सर्वे किया गया, उसमें पता चला कि बहुत ज़्यादा एमिशन होता है, ठीक है। Minimal radioactive discharges from Indian nuclear plants. तो अब यहाँ पे एक स्टडी की गई है अभी बार्क के द्वारा, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के द्वारा, और उन्होंने बताया कि जो हमारे न्यूक्लियर प्लांट्स हैं उनका जो रिजल्टेंट इम्पैक्ट है, पोटेंशियल इम्पैक्ट है ऑन द इन्वायरमेंट, वो बहुत कम है, मिनिमल है, ठीक है ना। और अभी जो स्टडी किए गए हैं, पाँच छः न्यूक्लियर पावर प्लांट स्टडी किए गए हैं 2013 से 2020 के बीच में, उनमें तारापुर एटॉमिक पावर स्टेशन जो हमारा पहला था, महाराष्ट्र में लोकेटेड है, वो स्टडी किया गया है। मद्रास एटॉमिक पावर स्टेशन, कैगा जो है आपका, वो जेनेटिक स्ट्रेस को स्टडी किया है। एंड राजस्थान का जो है, है ना, एटॉमिक पावर स्टेशन उसको स्टडी किया। नरोरा, नरोरा उत्तर प्रदेश में है आपका एटॉमिक पावर स्टेशन। ककरापारा गुजरात में है, कैगा कर्नाटका में है, ककरापारा आपका गुजरात में है एटॉमिक पावर स्टेशन। तो इनको स्टडी किया गया है। यहाँ पे कुछ पॉल्यूटेंट्स के नाम लिखे हैं कि रेडियो एक्टिविटी से कौन कौन से गैशियस पॉल्यूटेंट निकलते हैं, तो मैं आपको नाम बता देता हूँ। आर्गन 41 निकलता है, देन रेडियो आयोडाइन निकलता है, iodine, then particulate radio nuclides निकलते हैं, cobalt 60, strontium 90, caesium 137 and tritium. These are the wastes. And जो लिक्विड डिस्चार्ज होता है उसमें fission product, radio nuclides, radio iodine, tritium, strontium, caesium, activation products like cobalt 60 ये निकलता है। तो एक तरीके से ये आप नाम ज़रूर याद रखना, कई बार यूपीएससी पूछ लेगा कि इनमें से कौन से पॉल्यूटेंट निकलते हैं न्यूक्लियर पावर प्लांट से। Western equine encephalitis outbreak in Argentina. तो अर्जेंटीना में एक बीमारी का आउटब्रेक देखने को मिल रहा है, पहली बार हालांकि नहीं है कि ये आउटब्रेक देखने को मिले, तो this has already happened in the past. तो ये जो आउटब्रेक है ये आपका in the specially in the Argentina, हाँ अर्जेंटीना में दिख रहा है, ठीक है। इक्वाइन, वेस्टर्न इक्वाइन एंसेफेलाइटिस, याद रखिएगा वेस्टर्न इक्वाइन एंसेफेलाइटिस एक मॉस्किटो बॉर्न इन्फेक्शन है और ये कॉज होता है वेस्टर्न इक्वाइन इंसेफेलाइटिस वायरस के through, western equine encephalitis virus. And ये टोगा विरिडे फैमिली ऑफ वायरसेस से बिलोंग करता है। इलेवन पॉइंट फाइव किलो बेसिस इसका approximately long single stranded RNA genome होता है। And it is a recombinant of the eastern equine encephalitis virus and Sindh Sindh Sindhbis like virus. तो ये जो सिंधबिस लिखा है ना, सिंधबिस भी एक वायरस ही होता है, टोगा विरिडे फैमिली का ही। ये कायरो इजिप्ट में 1952 में पहली बार सेपरेट आउट किया गया था, है ना। तो यहाँ से इस, इसके जैसा ही वायरस होता है ये वेस्टर्न इक्वाइन इंसेफेलाइटिस। इसके अलावा पैसराइन बर्ड या पैसरीन बर्ड जो है, they are to be thought to be reservoir and equine species as intermediate host. तो इंटरमीडिएट होस्ट के रूप में याद रखेगा आप पैसरीन बर्ड्स, ठीक है ना। This is the thing which you can remember, passerine birds are the are the intermediary hosts. And primary mode of transmission जो होता है इन्फेक्शन का to humans is through mosquito which acts as vector of the virus, while most of the infections are asymptomatic. ज़्यादातर इन्फेक्शंस एसिम्टोमेटिक होते हैं, but the infections may lead to severe consequences in rare cases. Rare cases में स-, बहुत ज़्यादा सीवियर भी हो सकता है ये, ठीक है। I hope you got clarity regarding that. The last human case जो था इन्फेक्शन का अर्जेंटीना में, वो 82 83 में रिपोर्ट हुआ था। कुछ इवेंट 1996 में भी हुए, लेकिन अब दोबारा से इसका आउटब्रेक देखने को मिल, मिल रहा है। Britain, Italy, Finland pause funding for UN agency in Gaza. तो यूएन एजेंसी जो कि गाजा में काम करती है, UN relief and works agency for Palestine, UNRWA, याद रखिएगा, उसका जो, अ, ब्रिटेन, इटली और फिनलैंड जो है उन्होंने, अ, पॉज कर दिया है funding, UNRWA, United Nations relief and works agency for Palestine, ठीक है। अ, थोड़ा सा मैं आपको यूएनआरडब्ल्यूए के बारे में बता दूं, it is a UN body, United Nations का ही रिलीफ एंड वर्क एजेंसी है पैलेस्टाइन रिफ्यूजीज़ के लिए, and it is a UN agency that supports the relief and humanitarian work in Palestine, and it was established in 1949, 1949 में बना था, and it supports the Palestine refugees, Palestine refugees को सपोर्ट करता है। अ, 1948 का वॉर हो चाहे 1967 का सिक्स डे वॉर हो, अलग-अलग टाइम पे जो रेफ्यूजीज़ मिले उन सबको ये सपोर्ट करता है, ठीक है। पहले इसको डिज़ाइन किया गया था एज अ टेम्पररी एजेंसी, लेकिन इसका मैंडेट रिन्यू किया जाता है हर 3 साल में बाय द जनरल असेंबली। इसका मैंडेट हर 3 साल में रिन्यू कर दिया जाता है बाय द जनरल असेंबली, ठीक है। कौन कौन से सर्विसेज हैं? Education, health care, relief, social services, camp infrastructure improvement, micro finance, emergency assistance, ये सारी चीज़ें प्रोवाइड की जाती हैं। I hope you got clarity regarding that. Voluntary contributions जो आते हैं यूएन मेंबर स्टेट्स के, उनके थ्रू ये काम करती है। एंड अभी इसी की लाइन में ब्रिटेन, फिनलैंड, इन्होंने मना कर दिया कि अब हम नहीं करेंगे। एंड ये केवल यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली को रिपोर्ट करती है। इसका जो ओरिजिनली हेडक्वार्टर है वो बीरट लेबनान में है, लेकिन ओरिजिनली था, लेकिन इसको मूव कर दिया गया था वियना ऑस्ट्रिया में 1978 में, ठीक है ना। I hope you got clarity regarding that as well. तो ये फैक्ट आप याद रख सकते हैं। Climate crisis prompts Biden to halt the new gas export facilities. तो नई जो गैस एक्सपोर्ट फैसिलिटीज़ हैं वो, अ, अमेरिका भी नहीं चालू करेगा। ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे यूएस जो है, अ, 2016 में इसने एलएनजी यानी कि लिक्विफाइड, अ, जो नेचुरल गैस है उसको एक्सपोर्ट करना शुरू किया, बट 4 5 6 साल में ही it became world's biggest supplier LNG का, है ना। और, अ, पहले तो यूरोप में जो है वो रशिया का लेता था गैस, लेकिन रशिया की गैस नहीं ले पाने के कारण अब वो अमेरिका की तरफ चला गया है due to Ukrainian invasion and all, ठीक है। अब जो नया प्लान है उसके अकॉर्डिंग जो एक्सपोर्ट एप्लीकेशंस हैं they will be subjected to a review, and review के बाद ही क्लाइमेट और इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट्स को स्टडी करने के बाद ही उनको एक्सपोर्ट का लाइसेंस दिया जा सकता है। तो कारण ये है कि जो, अ, अब इलेक्शन में आने वाले हैं और वो हारना नहीं चाहते डोनाल्ड ट्रंप से, ठीक है।
आगे मूव करते हैं। So that is it for the day. I hope you like the video. Please like and subscribe. Join करना होगा करंट अफेयर्स की सीरीज तो नीचे डिस्क्रिप्शन कमेंट से ज्वाइन कर लेना। Thank you, have nice day.